नमस्कार दोस्तों लोगसभा में 242 सीटे जीतने वाली बिजेपी बले ही नितिश कुमार चंदरबाबू नैडू चिराग पासवान जैसे सयोगियों की बदवलत बहुमत के आकड़े को पार कर सरकार बना ली हो लेकिन राजसभा में बिजेपी को बहुमत नहीं है एंडिये के साथ भी भाजपा बहुमत के आकड़े से इतनी दूर है कि 22 तारिक से सुरू हो रहे है मांसून सेशन में बिजेपी को अपने मन का एक भी बिल पास करवाने में खासी मसकत करनी पड़ेगी इसकी वज़स सिर्फ और सिर्फ लोग सभा चुनाव है जहां बिजेपी ने अपने उन नेताओं को अपना विरोधी बना लिया है जो कभी मुसीबत के समय राजसभा में दोस्त हुआ करते थे और जिनकी बदलत बिजेपी बहुमत के आकड़े से दूर रहने के बावजूद अपनी मर्जी के बिल पास करवा लेती थी राजसभा में सीटों का कुल आकड़ा है 245 का और मौजूदा सांसदों का आकड़ा है 226 का राजसभा में जो बहुमत का आकड़ा है वो 114 सीटों का है और बिजेपी के पास वर्तवान में कुल 86 सांसदों की संख्या है राजसवा में NDA का जो आकड़ा है 101 का है यानि NDA राजसवा में पहमत के आकड़े से अभी 13 सीटे पीछे है अब अगर इस लोगसवा चुना में BJP ने अपने पुराने दोस्तों को विरोधी नहीं बनाया होता तो इन 13 की भरपाई तो BJP आराम से कर लेती BJP के पुराने दोस्त रहे नवीन पटनायक और जगन मोहन रेड़ी ये दोनों NDA में नहीं थे इसके बावजूद कम से कम राजसवा में तो BJP के दोस्त हुआ करते थे लेकिन इस बार के लोगसवा चुनाओ और फिर और इसा आंदर प्रदेश में हुए बिधान सवा चुना पाती रही है आंदर प्रदेश में भले ही BJP ने सीधे तोर पर जगन मोहन रेड़ी को ना हटाया हो लेकिन हटना तो जगन मोहन रेड़ी को भी पड़ा है उन्हें हटाया है BJP के सबसे बड़ी सहयोगी पार्टी टीडीपी ने जिसके मुखिया चंद्रबाबू की पार्टी यानि टीडीपी एंडिये का हिस्सा है और मोधी सरकार में उनके मंत्री भी है अब इसलिया से नविन पट्नाय के 9 राजसभा सांसद और जगन बॉन रेड़ी के 11 राजसभा सांसद यानि कुल मिलाकर राजसभा में इन दोनों के 20 राजसभा सांसद हैं अब 20 20 राजसभा सांसद अब बीजेपी के साथ नहीं है लियाजा बीजेपी चाहे जितनी भी कोशिस करे अभी तो उसके पास बहुमत जुटता हुआ नहीं दिख रहा है बाकि 11 सीटों पर चुना होने हैं इसमें कम से कम 6 सीटे बीजेपी आसानी से जिट जाएगी बाकि के जो इंतिजार करना होगा क्योंकि अभी तक न तो 11 सीटों पर चुनाव की घोसरा हुई है और नहीं वो तारीक आई है जब खाली हुई 4 सीटों पर राश्पती किसी को नॉमिनेट करें हलाकि बीजेपी की सकमजोरी का फायदा कॉंग्रेस को मिलता हुआ नहीं दिखाए दे र रहा है क्योंकि ये चाहे बीजनता दल हो या फिर वायर सार सीपी ये दोनों भले ही बीजेपी के खिलाफ है लेकिन ये इंडिया ब्लॉक का हिस्सा भी नहीं है ऐसे में कॉंग्रेस और उनका गड़बंदन बीजेपी को राश्पाय में रोक तो सकता है लेकिन अपनी मेर के चार सांसर तो अभी चुने जाने से रहे ऐसे में बहुमत का अकड़ा 121 का हो जाएगा और तब 121 सीटों वाली एंडिया के पास 111 सीटे ही होंगी और तब भी बीजेपी वाला एंडिया बहुमत से 13 सीटे दूर ही रहेगा तो देखते हैं 22 तारीक को जो मानसूल सत सुरू हो रहा है उसमें बीजेपी कौन-कौन से बिल लेकर आती है और उसे भी ज्यादा नजर इस बात पर सबकी रहेगी कि बीजेपी कौन-कौन से बिल पास करभा पाती है